Hello everyone, welcome to SuccessWithRaiAcademy. 18 November 2023 के Dainik Jaagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैंने इससे पहले भी आपको बताया हुआ है कि जब भी आप न्यूज़पेपर पढ़ें, कोई भी न्यूज़पेपर पढ़िए, लेकिन वो नेशनल एडिशन होना चाहिए, यानी कि राष्ट्रीय संस्करण होना चाहिए। ये बात इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप राष्ट्रीय संस्करण पढ़ते हैं तो इसमें आपको वही न्यूज़ मिलती हैं जो देश में इंपॉर्टेंट होती हैं, यानी कि लोकल न्यूज़ इसमें नहीं होती है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। चलिए, अब जो यहाँ पर पहली हेडिंग बनाई गई है वो है इजराइल और हमास का संघर्ष। और इस संघर्ष में निर्दोषों की जो मौत लगातार हो रही है उस पर चिंता जताते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बोला है कि अब इसमें विराम लगना चाहिए। देखिए, ग्लोबल साउथ समिट जो हो रहा है उसमें जो वर्चुअल तौर पर मीटिंग हो रही है उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आह्वान किया है कि जो भी ये युद्ध हो रहा है जिसमें लगभग हमास पूरी तरीके से बर्बाद होने की कगार पर है, निर्दोष लोग मारे जा रहे हैं, उसको तत्काल इजराइल रोके। अब ये बात क्यों उठकर आई है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही एक स्कूल में हमला हुआ था जिसमें निर्दोष बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे मारे गए थे। अब ये पूरा विवाद कब से उठा? ये विवाद उठा है 7 अक्टूबर से। 7 अक्टूबर 2023 को जब हमास द्वारा इजराइल में अचानक हमला कर दिया गया, हवाई हमला किया गया था जिसमें कुछ लोग भी मारे गए थे और बहुत कुछ नुकसान पहुंचा था इजराइल को। तो इजराइल ने इसे ईगो पर लिया और अपनी स्वतंत्रता संप्रभुता पर हमला बताते हुए उन्होंने फिर बोला कि हम हमास को बर्बाद कर देंगे और ऐसा अब वो कुछ नहीं कर पाएगा। इसके ही बाबत ये पूरी कार्रवाई चल रही है। सबसे पहले इसमें ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री हैं ऋषि सुनक, जब वो जी ट्वेंटी सम्मेलन में आए थे तब भी उन्होंने बोला था कि ये जो युद्ध है रूस और यूक्रेन का, वो युद्ध आ, सही नहीं है, इसे रोका जाना चाहिए। हालांकि वो यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो युद्ध रोकना चाहते थे। अब जब हमास और इजराइल का युद्ध हो रहा है तो भी उन्होंने इसको कोट किया है और बोला है कि इसमें जो निर्दोष लोग मारे जा रहे हैं उसे तत्काल प्रभाव से रोका जाना चाहिए। ऋषि सुनक के बाद इसमें अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन, उन्होंने भी स्टेटमेंट दिया कि इस युद्ध को तत्काल प्रभाव से रोका जाना चाहिए ताकि निर्दोष लोगों की मृत्यु ना हो। उसके बाद अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यानी कि तीन बड़े लोकतांत्रिक देश इसमें आगे आए हैं और उन्होंने बोला है कि युद्ध रोका जाना चाहिए। लेकिन इजराइल जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं वो लगातार संघर्ष विराम से इनकार करते जा रहे हैं और दिन प्रतिदिन उनके जो हमले हैं वो हमास पर लगातार, यानी गाजा पट्टी जिस पर वो अधिकार जमाना चाहते हैं, क्योंकि गाजा पट्टी पर जब वो अधिकार कर लेंगे, इसराइल अधिकार कर लेगा, तो जो हमास है वो लगभग बाकी देशों से उसका जो कनेक्शन है वो कट हो जाएगा। तो ये वो चाहते हैं ताकि कट किया जाए, जो सहायता जो सहायता सामग्री है वो भी हमास ना पहुंच सके। तो इसमें वो लगे हुए हैं, दिन प्रतिदिन उनके हमले और बढ़ते जा रहे हैं। तो आगे आने वाले दिनों में अगर हमले नहीं रुके, इजराइल हमास युद्ध चलता रहा, तो पश्चिमी देशों पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ेगा, चीज़ें अस्थिर होंगी, कई देशों की ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ पर इसका प्रभाव पड़ेगा। तो इसलिए भी कई राष्ट्र इस युद्ध को समाप्त करना चाहते हैं। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। मध्य प्रदेश में छिहत्तर प्रतिशत मतदान के साथ टूटा विश्व रिकॉर्ड। देखिए, कल यानी सत्रह तारीख को मध्य प्रदेश की 230 सीटों पर, छत्तीसगढ़ विधानसभा की दूसरे और अंतिम चरण की 70 सीटों पर मतदान संपन्न हो गए। छत्तीसगढ़ की 90 में से 20 सीटों पर 7 नवंबर को मतदान हो चुका था। मतगणना अब 3 दिसंबर को होगी और ये जो समय इसमें निर्धारित किया गया था मॉर्निंग में सात बजे से लेकर छह बजे तक निर्धारित किया गया था। इसमें कई नक्सल एरिया भी थे जिनमें छह बजे तक पूरी भीड़ देखी गई थी। लोगों में उत्साह था, महिलाओं में उत्साह था। दूसरे चरण में नौ सौ अट्ठावन प्रत्याशियों का भाग्य ईवीएम में कैद हो गया है। जो मुख्यमंत्री हैं छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल ने बघेल के क्षेत्र पाटन में शाम पांच बजे तक पचहत्तर दशमलव चौवन प्रतिशत का मतदान दर्ज किया गया था। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। हरियाणा में निजी क्षेत्र में 75 प्रतिशत आरक्षण रद्द कर दिया है पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने। उन्होंने ये स्टेटमेंट इसमें दिया है कि इसको जो कानून कानूनी तौर पर सम्मत सही नहीं कहा जा सकता है। अब इसमें जो सबसे बड़ी मांग ये थी, कई इसमें एनजीओ थे, संस्थाएं थीं, प्राइवेट सेक्टर ने इस पर केस किया हुआ था। उद्योगपतियों का तो यहाँ तक मानना था कि इससे क्या होगा कि जो अच्छी प्रतिभाएं हैं उनके साथ अन्याय होगा, जो योग्य लोग हैं वो ऊंचे पदों पर नहीं पहुंच पाएंगे। इस वजह से भी इस कानून का विरोध किया जा रहा था और इस कानून को एक्ट बनाकर लाया गया था हरियाणा गवर्नमेंट द्वारा, Haryana state employment of local candidate act 2020। तो इसमें जो सबसे बड़ी बात थी कि लोकल जो स्टूडेंट हैं या जो नौकरी करना चाहते हैं उन्हें प्राइवेट सेक्टर की जो कंपनियां हैं हरियाणा की उसमें 75 प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा और वो भी तीस हजार से कम वाली नौकरी में। तो इस हिसाब से तो जो योग्य लोग हैं उन्हें तो नौकरी मिलती ही नहीं। एक तो इसमें सर रिजर्वेशन लगता और उसके बाद जो ये पचहत्तर प्रतिशत वाला रिजर्वेशन लगता तब तो अच्छी अच्छे जो स्टूडेंट हैं वो बाहर हो जाते। तो इसको हालांकि पट सॉरी पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने कैंसिल कर दिया है, लेकिन अब हरियाणा सरकार कह रही है कि वो इस केस को लेकर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। हरियाणा विधानसभा ने 2 मार्च 2021 को निजी क्षेत्र की नौकरियों में हरियाणा मूल के लोगों का 75% कोटा प्रदान करने वाला विधेयक पारित किया था। उसी साल 2 नवंबर को श्रम विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी थी। 9 दिसंबर 2021 को राज्य के विभिन्न औद्योगिक संगठनों ने कानून को हाई कोर्ट में चुनौती दी थी। 15 जनवरी 2022 को यह कानून लागू हो गया, लेकिन 3 फरवरी 2022 को हाई कोर्ट ने इसके लागू होने पर रोक लगा दी थी। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। 14 देश हिंद प्रशांत क्षेत्र में करेंगे निष्पक्ष आर्थिकी की स्थापना। देखिए, Indo Pacific economic framework for prosperity यानी कि I P E F, I P E F इसका फुल फॉर्म है Indo Pacific economic framework for prosperity के सभी सदस्य देश, जितने चौदह सदस्य हैं, उन्होंने हिंद प्रशांत क्षेत्र में निष्पक्ष यानी कि फेयर और स्वच्छ यानी कि क्लीन अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए सहमत या सहमति जताई है। देखिए, अमेरिका में जो ये बैठक हुई है उसमें सभी चौदह देश जो हैं उन्होंने मिलकर समझौते समझौता किया है और वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। आईपीईएफ के चौदह भागीदार जो देश हैं वो एक बार ध्यान से सुन लीजिए। चौदह देश हैं इसमें Australia, Brunei, Fiji, Bharat, Indonesia, Japan, Korea गणराज्य कोरिया गणराज्य, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam और अमेरिका इसमें शामिल हैं। हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन के बढ़ते अतिक्रमण को रोकने और आपूर्ति श्रृंखला के लिए चीन के विकल्प की स्थापना करने के उद्देश्य से 2022 में आईपीईएफ की स्थापना की गई थी। समझौते के तहत निष्पक्ष अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए सभी सदस्य देश प्रशांत क्षेत्र में भ्रष्टाचार और कर चोरी व अन्य मामलों का मिलकर मुकाबला करेंगे। इससे कर चोरी व मनी लॉन्ड्रिंग में मदद मिलेगी। गो, जो गोयल हैं उन्होंने कहा कि इससे भ्रष्टाचार, मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी वित्त पोषण के विरुद्ध लड़ने का संयुक्त संकल्प मजबूत होगा। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। वायु प्रदूषण की स्थिति नहीं सुधरी तो कराई जाएगी कृत्रिम वर्षा। देखिए, दिल्ली एनसीआर में जिस तरीके से यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स बिगड़ा हुआ है, उसकी गुणवत्ता अभी भी बेहद खराब स्थिति में है। लोगों को सांस लेने में तकलीफ और आंखों में जलन जैसी स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। दिवाली के बाद इसमें कुछ सुधार की उम्मीद थी, लेकिन शुक्रवार को भी दिल्ली और आसपास के क्षेत्र में वायु का जो AQI है वो 400 के पार बना हुआ है। इस स्थिति से निपटने के लिए तय योजना के मुताबिक कृत्रिम वर्षा कराने की तैयारी तेज कर दी गई है। आईआईटी कानपुर ने इसे लेकर केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और दिल्ली के उपराज्यपाल दोनों को अलग-अलग प्रस्ताव भेज दिया है। इसमें उड्डयन व गृह मंत्रालय से मंजूरी का प्रस्ताव भी शामिल है। माना जा रहा है कि एक दो दिनों में वायु गुणवत्ता की स्थिति में सुधार नहीं हुआ तो इसकी मंजूरी दे दी जाएगी। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। प्रधानमंत्री ने डीप फेक के खतरे को लेकर जताई चिंता। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई और डीप फेक को लेकर गहरी चिंता जताते हुए इसके खतरे के प्रति आगाह किया है। सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि ये डीप फेक है क्या। देखिए, डीप फेक अभी अगर आप सोशल मीडिया यूज करते हैं तो आपको पता होगा कि स्मृति मंधाना जो साउथ की हीरोइन है, सॉरी रश्मि मंदाना, उनका एक वीडियो आया था जो हूबहू हूबहू क्या लग रहा था कि वही है। और इसी तरीके से क्रिकेटर्स के भी आ रहे हैं। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी यहाँ पर बताया कि मेरा भी एक वीडियो आया है जिसमें मैं गरबा करते हुए दिखाई दे रहा हूँ और हकीकत यह है कि स्कूल के बाद मैंने कभी गरबा किया ही नहीं है। तो जो डीप फेक है वो बिल्कुल फेस, दूसरे व्यक्ति के फेस को ओवरलैप करके जिस भी व्यक्ति का आप फेस चाहते हैं उस पर लगा सकते हैं और आपको बिल्कुल भी अंदाजा या बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ऐसा किया गया है। तो यही है डीप फेक, जो कि आने वाले समय में बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। इससे क्या होगा कि अगर किसी को आ, कोई वीडियो एडिट करना है, कुछ भी मतलब इससे किया जा सकता है। तो ये प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि एआई और डीप फेक के खतरे के प्रति आगाह करते हुए बताया कि यह बहुत बड़े खतरे की ओर ले जा सकता है और समाज में अव्यवस्था फैला सकता है। समस्या ये है कि बहुत बड़ी जनसंख्या के पास ऐसे वीडियो के सत्यापन के लिए कोई तंत्र नहीं है। उन्होंने आम जनता को जागरूक करने के लिए जिम्मेदारी निभाने के साथ ही मीडिया को भी ऐसे डीप फेक वीडियो के प्रसारण से सावधान रहने की सलाह दी है और कहा है कि भारत आज जिस तरह विविधतापूर्ण और जागरूकता समाज की तरफ बढ़ रहा है, उससे डीप फेक वीडियो के कारण कोई बहुत बड़ी घटना नहीं होगी। नेक्स्ट न्यूज है, वरिष्ठ आईपीएस आलोक शर्मा बने एसपीजी प्रमुख। ये एसपीजी क्या होता है? एसपीजी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, जो प्रधानमंत्री मोदी की, प्रधानमंत्री यानी भारत के प्रधानमंत्री की सुरक्षा की जिम्मेदारी होती है। और जो आलोक शर्मा हैं वो उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। तो अब एसपीजी की कमान इनके हाथों में होगी।
नेक्स्ट न्यूज है कि टू प्लस टू वार्ता के लिए भारत आएँगे ऑस्ट्रेलियाई मंत्री। देखिए टू प्लस टू वार्ता क्या होती है? टू प्लस टू वार्ता का मतलब दो देश और दो देशों के दो दो मंत्री, जैसे भारत का रक्षा मंत्री और ऑस्ट्रेलिया के रक्षा मंत्री, भारत के विदेश मंत्री और ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री बैठक करेंगे, तो इसे ही बोला जाता है टू प्लस टू। तो अभी अमेरिका के साथ टू प्लस टू वार्ता हुई थी। नेक्स्ट न्यूज है, स्वच्छता आंदोलन देश में लेकर आया क्रांतिकारी बदलाव, हरदीप पुरी। देखिए जो केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी ने ये बताया कि जो स्वच्छता आंदोलन है वो देश में किस तरीके से क्रांतिकारी बदलाव ला रहा है, लेकिन सफाई के क्षेत्र में अभी भी बड़े पैमाने पर बदलाव करने की जरूरत है। जो स्वच्छता स्वच्छ भारत मिशन है उसके कार्यक्रम में पुरी ने कहा कि 2014 में केवल सैंतीस प्रतिशत भारत खुले में शौच से मुक्त हुआ था, लेकिन रिकॉर्ड शौचालय के निर्माण से 2019 तक लगभग पूरा देश इस विडंबना से मुक्त हो गया है। उन्होंने सिविल सोसाइटी, गैर सरकारी संगठनों और निजी क्षेत्र को स्वच्छता के काम में हाथ बटाने के लिए आमंत्रित किया है। उन्होंने कहा कि जितनी अधिक संख्या में लोग सहयोग के लिए आगे आएँगे उतनी ही स्वच्छता बनेगी। नेक्स्ट है, फैसिलिटेशन काउंसिल से पारित अवार्ड के खिलाफ याचिका सुनवाई योग्य नहीं है। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में एक आदेश दिया है कि M S D E sorry M S M E D act यानी कि सूक्ष्म मधु सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम 2006 के तहत फैसिलिटेशन काउंसिल द्वारा पारित अवार्ड के लिए रिट याचिका सुनवाई योग्य नहीं है। कोर्ट ने कहा कि एक्ट के तहत अवार्ड के खिलाफ सही उपाय मध्यस्थता और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे ए एंड सी एक्ट की धारा 34 के तहत प्रदान की गई राहत अपनाने के बजाय हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाना अनिवार्य होगा। यह आदेश प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, जे बी पारडीवाला और मनोज मिश्रा की पीठ ने गत 6 नवंबर को दिया है। इस मामले में तेलंगाना हाई कोर्ट की एकल पीठ ने फैसिलिटेशन काउंसिल द्वारा पारित अवार्ड को इस आधार पर रद्द कर दिया था कि दावा समयावधि है। हालाँकि एकल पीठ ने इस फैसले को हाई कोर्ट की खंड पीठ ने पलट दिया था। सुप्रीम कोर्ट के कामकाज की जानकारी के लिए न्यूज़ लेटर शुरू किया गया है और उसको नाम दिया गया है सुप्रीम कोर्ट क्रॉनिकल। इसमें क्या होगा कि आप सुप्रीम कोर्ट के इतिहास के बारे में, उनके कार्य प्रणाली के बारे में और जो जजमेंट दिया जाता है उनके प्रणाली के बारे में विस्तृत रूप से जान सकेंगे। और ये साप्ताहिक पत्र होगा, न्यूज़लेटर होगा, सॉरी मासिक न्यूज़लेटर होगा। और इसका पहला अंक प्रकाशन की घोषणा करते हुए सुप्रीम कोर्ट के जो प्रधान न्यायाधीश हैं डी वाई चंद्रचूड़ ने क्रॉनिकल में कोई भी न्यायालय के इतिहास, कानूनी परिदृश्य को परिभाषित करने वाले प्रमुख निर्णयों के साथ ही प्रमुख व्यक्तियों के बारे में भी जानकारी हासिल कराएगा।
नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। आत्मनिर्भर बने ग्लोबल साउथ के देश, जयशंकर। देखिए, शुक्रवार को दिन भर चले ग्लोबल साउथ सम्मेलन में भारत ने इन देशों के अगुआ के तौर पर किस तरह से आर्थिक व सामाजिक विकास की राह तय की है, इसका रास्ता दिखाने की कोशिश की गई है। सम्मेलन को संबोधित करते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर ने इन देशों को आत्मनिर्भर बनाने की सलाह दी है। कोरोना महामारी के समय की याद दिलाते हुए जयशंकर ने कहा कि हर देश को यह सीख लेना चाहिए कि अपनी बुनियादी जरूरतों के लिए दूर स्थित किसी देश पर निर्भरता के कितने ज्यादा खतरे हैं। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में ग्लोबल साउथ देशों के हितों की बात पहली बार उठाते, उठाए जाने का जिक्र करते हुए विदेश मंत्री ने कहा कि अभी भी इन देशों के हितों के मुद्दों पर काफी विरोध सहना पड़ता है। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से। बिजनेस पेज में हम पहली न्यूज़ ले रहे हैं कि ई कॉमर्स से छोटे उद्यमी भी कर सकेंगे निर्यात। देखिए, जो ई कॉमर्स, पहले तो समझिए ई कॉमर्स कंपनियां क्या होती हैं, जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, मीशो, ये सभी ई कॉमर्स कंपनियां होती हैं। तो जब निर्यात बढ़ेगा तो इससे क्या होगा कि जो छोटे-छोटे उद्योगपति हैं या जो छोटे उद्योग चलाते हैं उनको भी इसका फ़ायदा मिलेगा और आने वाले समय में छोटे उद्यमी भी अपना सामान विदेश भेज सकेंगे। शुक्रवार को विदेश व्यापार महानिदेशक संतोष कुमार सारंगी ने कहा कि अगले 6-7 साल में भारत का ई कॉमर्स निर्यात 200 अरब डॉलर तक जाने की संभावना है, जो फिलहाल में सिर्फ 1.2 अरब डॉलर के आसपास है। एक औद्योगिक संगठन के कार्यक्रम में सारंगी ने कहा है कि ई कॉमर्स के प्रोत्साहन में मुख्य रूप से logistics, e commerce service platform मुहैया कराने वाले अंतर्राष्ट्रीय भुगतान प्रणाली और इसे रेगुलेट करने वाले आरबीआई, राजस्व विभाग व डीजीएफटी जैसे एजेंसियों की भूमिका महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि चालू रबी सीजन में गेहूं की जो बुआई है वो 5% घटी है। देखिए, जो चालू रबी सीजन है उसमें गेहूं की बुआई जो है वो अभी तक 86.2 लाख हेक्टेयर ही रही है, जो पिछले साल 91.2 लाख हेक्टेयर था। कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक अब तक उत्तर प्रदेश में 3.87 लाख हेक्टेयर, पंजाब में 2.28 लाख हेक्टेयर, हरियाणा में 2.14 लाख हेक्टेयर, हरियाणा और गुजरात में 0.71 लाख हेक्टेयर से भी कम गेहूं की बुआई हो पाई है। नेक्स्ट है, निर्यात के लिए बैंक खोल सकेंगे अतिरिक्त खाता। देखिए, इसमें यह बताया गया है कि आरबीआई ने निर्यात से प्राप्त राशि के लिए रुपए में विशेष वोस्ट्रो खाते के अलावा अतिरिक्त चालू खाता खोलने की शुक्रवार को अनुमति दे दी है। निर्यातकों के लिए परिचालन के मोर्चे पर चीजें सुगम बनाने को यह कदम उठाया गया है। दरअसल आरबीआई ने जुलाई 2022 में रुपए में भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के निपटान की अनुमति देने का फैसला किया था, लेकिन इसके तहत अधिकृत भारतीय बैंकों को भागीदारी व्यापारिक देश के बैंकों के विशेष रुपया वेस्ट्रो खाते खोलने की अनुमति दी गई। यानी कि जो निर्यात वाला पैसा था वो वोस्ट्रो नामक खाते में आता है। जब कोई भारतीय व्यापारी किसी विदेशी व्यापारी को रुपए में भुगतान करता चाहता है तो यह राशि वोस्ट्रो खाते में जमा की जाएगी और उसके उलट एक भारतीय व्यापारी को भुगतान की जाने वाली राशि वोस्ट्रो खाते से कट कर ली जाएगी, यानी कि डेबिट कर ली जाएगी। नेक्स्ट न्यूज है, भारत ने 2023-24 में अब तक रिकॉर्ड 41,010 पेटेंट दिए हैं। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा है कि भारतीय पेटेंट कार्यालय ने इस वित्त वर्ष 15 नवंबर तक सर्वाधिक इकतालीस हजार दस पेटेंट प्रदान किए हैं। गोयल ने इंटरनेट मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि यह एक रिकॉर्ड है, 2023-24 में सर्वाधिक पेटेंट दिए गए हैं। इस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि यह एक उल्लेखनीय उपलब्धि है। यह नवाचार संचालित ज्ञान अर्थव्यवस्था की दिशा में भारत की यात्रा में एक मील का पत्थर साबित होगा। यानी कि पेटेंट, आप समझिए पेटेंट क्या होता है। जैसे आप मान लीजिए कोई स्कूल चला रहे हैं या फिर आपने कोई छोटा सा बिजनेस स्टार्ट किया पैकेजिंग का, या फिर आप आ, कोई बिस्किट बना रहे हैं, तो मान लीजिए आपने बिस्किट किसी नाम, अमुक नाम से शुरू किया, मान लीजिए ए बी सी डी नाम से शुरू किया, तो कई लोग ए बी सी डी नाम से इस बिस्कुट को चला सकते हैं जब आपका ब्रांड एक जो आपका प्रोडक्ट है वो ब्रांड बन जाए। तो अगर आप पेटेंट ले लेते हैं तो अगर कोई उस नाम को यूज़ करेगा तो आप उस पर मानहानि का दावा कर सकते हैं, तो इसे ही बोला जाता है पेटेंट। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं जो है इंटरनेशनल पेज से। गाजा और उस फाइट को जो इजराइल की चल रही है उसको हम स्किप करेंगे। टाइम हंड्रेड क्लाइमेट सूची में नौ भारतीयों का नाम। देखिए टाइम हंड्रेड क्लाइमेट सूची में नौ भारतीयों का नाम शामिल किया गया है। टाइम पत्रिका की ओर से तैयार जलवायु परिवर्तन रोकने की दिशा में पहल करने वाले दुनिया के सबसे प्रभावशाली नेताओं की पहली सूची में दुनिया भर के सीईओ, संस्थापक, नीति निर्माता और सरकारी अधिकारी शामिल हैं। इसमें अजय बंगा, भावीश अग्रवाल, राजीव जे शाह, गीता अय्यर, जिग्गर शाह, मनोज सिन्हा, एम संजयन, सीमा वाधवा, अमित कुमार सिन्हा शामिल हैं। अजय बंगा जून में विश्व बैंक के अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाली है। उन्होंने नए मिशन की शुरुआत की है जिसमें जलवायु परिवर्तन से लड़ते हुए गरीब उन्मूलन का लक्ष्य रखा है। वहीं ओला इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक के सीईओ भाविश अग्रवाल दोपहिया वाहनों को इलेक्ट्रिक में तब्दील करने की राह पर आगे बढ़ रहे हैं। Rajiv Shah the rifle Rockefeller foundation के अध्यक्ष हैं, जो वर्तमान में इस लक्ष्य से आगे बढ़ रहे हैं कि जो भी कार्य हो वह पर्यावरण पर प्रभाव को देखते हुए किया जाए। Geeta Iyer Boston Common Asset Management की संस्थापक और अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं कि राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वैश्विक दक्षिण को मिले उचित प्रतिनिधित्व। भारत भारत ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में कहा है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में सहयोग, समावेश व पारदर्शिता वाला दृष्टिकोण को लाने के लिए हमेशा से हम हिमायती रहे हैं। हम बहुपक्षवाद में विश्वास करते हैं, इसके लिए चाहते हैं कि परिषद में सुधार कर न्याय संगत प्रतिनिधित्व प्रदान किया जाए। भारतीय प्रतिनिधित्व ने कहा कि वैश्विक दक्षिण के सदस्य के रूप में हम इसके सामूहिक गुस्से को साझा करने के लिए सुरक्षा परिषद में इन देशों की कोई आवाज़ नहीं है, ऐसा मानते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा की गुरुवार को हुई बैठक में भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने कहा कि सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यता में विस्तार को लेकर ज़्यादातर देश समर्थन करते हैं। यदि हम इसे अधिक समय तक लंबित रखते हैं तो यह हमारी प्रतिबद्धता पर सवाल उठाने के साथ ही भविष्य में हमारी विफलता का सूचक भी होगा। चलिए, तो ये आज का यानी 18 नवंबर 2023 का Dainik Jaagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।